जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको पता है कि इस समय कनिष्ठ सहायक यानी कि junior assistant के डीवी चल रही है। कितने पद के लिए? 1403 और लगभग दोस्तों 6405 बच्चे भी इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो हम इसी के बारे में बात करेंगे कि दोस्तों इसकी फाइनल कट ऑफ कितनी हो सकती है, चाहे वो जनरल की हो या ईडब्ल्यूएस की हो, ओबीसी की हो, गर्ल्स की हो, एससी की हो या फिर एसटी की। क्योंकि आपको पता है इसमें दोस्तों जो पेपर हुआ था, पेपर के बाद आपको पता टाइपिंग भी हुई है। टाइपिंग के बाद दोस्तों अब ये अंतिम चरण है डीवी। ठीक है, डीवी के भी नंबर मिलते हैं, आपको भी पता होगा इसके लिए। तो इन सबको जोड़ कर अगर ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में जोड़ करके और आपके लिखित वाले अंक जोड़ करके अगर इतने नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों आपकी एक सीट पक्की हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों बताते हैं इस वीडियो में कि कितनी कट ऑफ जा सकती है। और आपको बता दें अगर आपका अभी डीवी नहीं हुआ है, अगर डीवी संबंधित कोई परेशानी तो आप बताइएगा, हम एक वीडियो उसकी अलग से बना देंगे, क्योंकि कोई भी परेशानी आपको होने वाली नहीं है डीवी संबंधित। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको पता है कि कनिष्ठ सहायक अधिकारी, सॉरी कनिष्ठ सहायक की जो भर्तियां हुई थी, ठीक है, उसमें सबसे पहले क्या होता है, एग्जाम होता है। और एग्जाम आपको बता दें पैंसठ अंक का इस बार था। कितने अंक का इस बार दोस्तों इसका पैटर्न चेंज हुआ था, क्योंकि इसमें दोस्तों इस बार इंटरव्यू नहीं है। आपको पता है 2016 के अभी रिजल्ट आना है, उसमें इंटरव्यू था, मगर इस वाले में इंटरव्यू समाप्त कर दिया गया। तो इस वजह से दोस्तों आपको बता दें कि इसमें पैंसठ अंक के दोस्तों क्या आए थे क्वेश्चन, आपको पता है 130 क्वेश्चन थे और वो पैंसठ नंबर के, ठीक, प्रत्येक क्वेश्चन आधे नंबर का। तो सबसे पहले बच्चों ने ये पेपर दिया होगा, ठीक है, पेपर में अगर पास हुए तो आपको बता दें उनको टाइपिंग के लिए बुलाएगा। और टाइपिंग के लिए कट, क्या कट ऑफ लगाई गई थी वो हम आपको दिखा दें। ये आप देख सकते हैं दोस्तों टाइपिंग के लिए टोटल कितने बच्चे बुलाए गए, चौदह सौ तीन पदों के लिए कितने बच्चे बुलाए गए थे, देखिए चौदह सौ तीन पद हैं, तेरह हजार नौ सौ चौवन बच्चे टाइपिंग के लिए बुलाए गए हैं। तो टाइपिंग के लिए जो बुलाए गए थे तेरह सौ, देखिए उसकी कट ऑफ क्या दी गई थी, आप ये याद रखेंगे ये पैंसठ में से कट ऑफ है, पैंसठ क्वेश्चन में से कट ऑफ, सॉरी पैंसठ नंबर में से कट ऑफ गई थी। देखिए आपके जनरल कैटेगरी के बयालीस पॉइंट तेईस पर तेईस जिसके नंबर थे उसको बुलाया गया, और अनुसूचित जाति दोस्तों चालीस पॉइंट बयासी और अनुसूचित जनजाति के तैंतीस पॉइंट इकसठ और ओबीसी और दोस्तों ईडब्ल्यूएस। देखिए जनरल हो गया दोस्तों, ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस की सेम ही कैटेगरी थी, ठीक है, सेम ही नंबर कट ऑफ गई थी बयालीस पॉइंट तेईस। और वहीं बात करते हैं दोस्तों क्षैतिज आरक्षण वाले जिनको आरक्षण प्राप्त है, स्वतंत्रता सेनानी की चालीस, ठीक है, भूतपूर्व सैनिक की इकतीस और विकलांगजन की दोस्तों उनतालीस और दोस्तों महिला की गई थी तैंतालीस पॉइंट पैंतालीस। अगर सबसे ज्यादा गई है किसी की तो वो गई है दोस्तों महिला की, आप देख सकते हैं तैंतालीस पॉइंट पैंतालीस, ठीक है, ये कट ऑफ जो है नॉर्मलाइजेशन के स्कोर के आधार पे किया गया है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जो बच्चे पास हो गए हैं, ठीक है, टाइपिंग में पास हुए हैं, तो टाइपिंग में दोस्तों ज्यादा बच्चे पास नहीं हुए थे, ठीक है दोस्तों ये तेरह हजार नौ सौ चौवन बच्चे बुलाए गए थे, इसमें से टाइपिंग में कितने बच्चे पास हुए हैं वो भी हम आपको दिखाते चलते हैं।
ये देख सकते हैं दोस्तों आपको चौंसठ पॉइंट फाइव कितने सॉरी चौंसठ सौ पाँच बच्चे क्या हुए हैं, पास हुए हैं टाइपिंग में। दोस्तों इनकी जो है डीवीपीएसटी शुरू हो चुकी है। तो दोस्तों डीवीपीएसटी इनकी शुरू हो चुकी है, तो इनके बारे में बात करेंगे कि दोस्तों अब इसकी डीवीपीएसटी के बाद क्या होने वाला है, वो सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे और कट ऑफ कितनी जाएगी। अगर इतने क्वेश्चन आपके बनते हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। देखिए दोस्तों आपको फिर बुलाए गए टाइपिंग के लिए। अब देखिए टाइपिंग जिनका निकल गया उनको दोस्तों डीवी के लिए बुलाएगा, और डीवी के लिए क्यों बुलाएगा दोस्तों, इसके 35 अंक भी मिलेंगे। आपको पता है कि 65 अंक के दोस्तों क्या हुआ था, पैंसठ अंकों क्या हुआ दोस्तों आपका पेपर हुआ, और दोस्तों 35 अंकों का आपका क्या होगा, डॉक्यूमेंट्स के भी नंबर मिलेंगे। तो यानी टोटल नंबर कितने हो जाएंगे दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं टोटल 100 का पूर्णांक है। कितने का, 100 का पूर्णांक, पैंसठ नंबर दोस्तों लिखित के और 35 नंबर आपको डॉक्यूमेंट्स के दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं अभी आपको कितने मिलेंगे, वो भी आप देख सकते हैं कि कितने अंक आपको दिए जाएंगे। चलिए दोस्तों आपको पता है कि ये पेपर हुआ था जिसमें दोस्तों सामान्य बुद्धि परीक्षण के तीस क्वेश्चन पंद्रह नंबर के, और दोस्तों सामान्य नॉलेज के बीस, चालीस क्वेश्चन बीस नंबर के, और दोस्तों हिंदी के साठ क्वेश्चन तीस नंबर के। यानी दोस्तों आपको बता दें कि पैंसठ क्वेश्चन थे, सॉरी एक सौ तीस क्वेश्चन पैंसठ नंबर के थे, ठीक है, और one upon three minus marking के साथ में था, ठीक है, माइनस मार्किंग के साथ में वन अपान थ्री, जिसका कट ऑफ हमने दिखा दिया है कि बयालीस पॉइंट, देखिए बयालीस पॉइंट तेईस किसका ज़्यादा, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का, ठीक है। चलिए अब दोस्तों आपको पता है कि डीवी में आपको नंबर मिलेंगे। देखिए अगर आपके इंटर में, देखिए टेंथ से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, इंटर और ग्रेजुएशन के नंबर मिलेंगे। देखिए अगर आपके इंटर में दोस्तों साठ प्रतिशत से ऊपर है, साठ प्रतिशत यानी कि अगर आप फर्स्ट हैं दोस्तों, फर्स्ट कैटेगरी से पास हुए हैं इंटर में, तो आपको बीस में से बीस नंबर मिलेंगे। अगर दोस्तों सेकंड पास हुए हैं इंटर में तो पंद्रह नंबर मिलेंगे, और अगर थर्ड पास हुए हैं दोस्तों इंटर में तो दोस्तों आपको मिलेंगे दस नंबर, ठीक है, यानी कि बीस नंबर का आपका इंटर का होगा, बीस नंबर का आपका इंटर का होगा, ठीक है, और दस नंबर दोस्तों आपको बता दें स्नातक यानी ग्रेजुएशन, चाहे आपने बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी किया हो, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होगा कि अगर दोस्तों आपने फर्स्ट डिवीजन पास किया स्नातक, दोस्तों आपको दस अंक मिलेंगे, ठीक है, दस में से दस मिल जाएंगे। अगर सेकंड है दोस्तों तो आठ अंक मिलेंगे। अगर दोस्तों थर्ड पास हुए हैं तो आपको याद रखना आपको पांच अंक मिलेंगे, ठीक है। यानी देखिए आपको बीस अंक का हो गया दोस्तों इंटर, और दस अंक का हो गया दोस्तों आपका क्या, ग्रेजुएशन, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें पांच अंक स्पोर्ट के मिलेंगे अगर स्पोर्ट आपका है, ठीक है, क्योंकि स्पोर्ट दोस्तों ज्यादा बच्चों का था नहीं, ठीक है, इसलिए आपको दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। और आपको बता दें, देखिए, और आपको बता दें कि इसमें ट्वेल्थ वाले बच्चे भी शामिल थे। देखिए अब एक चीज बता दें, ट्वेल्थ देखिए जो ग्रेजुएशन कब का मान्य होगा, जैसे बच्चों ने फॉर्म डाल दिया था कि हम भैया अभी ट्वेल्थ कर रहे हैं, हम फॉर्म डाले दे रहे हैं, जब हमारा ग्रेजुएशन हो जाएगा हम दिखा देंगे, तो भैया ऐसा नहीं है, जिस दिन आपकी फॉर्म की अंतिम तिथि थी दोस्तों तो उसी दिन तक के पहले का आपका ये ग्रेजुएशन माना जाएगा, उसके बाद दोस्तों कुछ भी नहीं माना जाएगा। और दोस्तों रही स्पोर्ट की बात, तो स्पोर्ट दोस्तों मान लिया उस समय दोस्तों आपने जो भरने वाला कॉलम था उसमें यस किया था तभी आपका ये लगेगा, वरना नहीं लगेगा दोस्तों। अगर उस समय नो किया था, अभी आपके पास है तो वो भी मान्य नहीं होगा। और यस करने वालों को दोस्तों उस जब जिस डेट में फॉर्म भरा गया था उसके पहले का ही सर्टिफिकेट आपको दिखाना होगा दोस्तों, ठीक है। तो पांच नंबर का है, जिसमें दोस्तों इंटरनेशनल का पांच और इस राज्य का तीन और ऐसे दो, ठीक। तो उस तरीके से ज़्यादा उसमें दोस्तों आपके स्पोर्ट वाले ज़्यादा बच्चे मिलेंगे भी नहीं, ठीक है। तो दोस्तों अब देखिए, अब सब कुछ छोड़ दोस्तों हम सीधी सीधी बात करेंगे कि भैया कितनी कट ऑफ जा सकती है इन सभी पदों के लिए। तो दोस्तों अब सबसे पहले बात करेंगे जनरल की। आपको पता है कि टाइपिंग के लिए इनकी बयालीस पॉइंट टू थ्री बुलाई गई थी ना, बयालीस पॉइंट दो थ्री। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि अगर आपके सभी नंबर मिला के, चाहे वो रिटर्न के हों या डीवी के हों, ठीक है, आप जनरल कैटेगरी से दोस्तों अगर चौहत्तर बन रहे हैं, चौहत्तर समझिएगा, चौहत्तर क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, सॉरी चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, चौहत्तर नंबर अगर बन रहे हैं, मान ले दोस्तों कि आपके, समझिए कैसे हम बता रहे हैं, ठीक है, आपने मान लिया कि रिटर्न में आपने पाए हुए दोस्तों छियालीस नंबर, ठीक है, और इसमें कितने पा गए हो दोस्तों, मान लिया कि डीबी में आपके पूरे तीस नंबर आ गए पैंतीस में से, ठीक, तो कितने हो गए आपके, तो ये दोस्तों आपका हो गए छिहत्तर नंबर ना। तो इस तरीके से जोड़ना है, ठीक है, ना कि दोस्तों आपको अंक क्वेश्चन जोड़ना है, ठीक, नंबर देखने हैं, यानी अगर आपके चौहत्तर नंबर बन रहे हैं तो आपका कंफर्म समझिए दोस्तों जनरल में, ठीक है। और डब्ल्यू ई डब्ल्यू एस की बात करें दोस्तों तो ई डब्ल्यू एस में दोस्तों अगर हम आपको बताना चाहें तो ई डब्ल्यू एस में दोस्तों आपको बता दें कि दोस्तों अगर आपके कितने सत्तर क्वेश्चन, देखिए सत्तर क्यों बता रहे हैं, एक चीज याद रखिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि पहले बच्चों ने ई डब्ल्यू एस डाल दिया था कि भैया हमारा ई डब्ल्यू एस बन जाएगा बन जाएगा, मगर उनका दोस्तों वही माना जाएगा जब आपके डेट के पहले का होगा, जिस दिन आपने फॉर्म भरा था उसके पहले का होगा तभी आपका ई डब्ल्यू एस लगेगा, वरना नहीं लगेगा। तो ई डब्ल्यू एस दोस्तों सत्तर भी ज़्यादा ही है, ठीक है, सत्तर से ज़्यादा नहीं जाएगा, ये आप कंफर्म समझिएगा। अगर सत्तर आपके बन रहे हैं तो आप हंड्रेड टेन परसेंट दोस्तों सेलेक्ट हैं ई डब्ल्यू एस में। वही बात करते हैं दोस्तों ओबीसी, तो दोस्तों ओबीसी का आप समझ लीजिए तिहत्तर प्लस तिहत्तर के आसपास अगर आपके हैं तो आप दोस्तों बिल्कुल और बिल्कुल सेफ माने जाएंगे। क्या तिहत्तर, देखिए दोबारा बता दें, जो जनरल दोस्तों चौहत्तर हो जाएगा, ई डब्ल्यू एस का दोस्तों सत्तर हो गया, और दोस्तों ओबीसी का तिहत्तर परसेंट हो गया, ठीक है, तिहत्तर नंबर। और दोस्तों एससी का, देखिए एससी की बात करें दोस्तों तो एससी के दोस्तों अगर सत्तर के आसपास है तब भी वो सिलेक्शन उसका हो जाएगा, ठीक है। और वहीं अगर हम एसटी की बात कर ले दोस्तों, क्या एसटी की बात कर ले दोस्तों सिक्सटी सेवन के आसपास अगर है तो एसटी का सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, ठीक है, ये समझ गए होंगे। और वही बात करते हैं दोस्तों गर्ल्स की, तो गर्ल्स की अगर हम बात करें दोस्तों तो गर्ल्स की दोस्तों लगभग ओबीसी वाली ही रहने वाली है, वही तिहत्तर के आसपास, ठीक, कितने तिहत्तर के आसपास ही गर्ल्स की कट ऑफ जाने वाली है, ठीक है। अब दोस्तों आपको ये कैसा लगता है, क्योंकि हमारे हिसाब से दोस्तों इतना बहुत ये इनफ है दोस्तों, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाला है, इससे कम हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा कट ऑफ, ठीक है। चलिए दोस्तों आपको क्या लगता है, अगर दोस्तों आपका फॉर्म भरने में भी कोई दिक्कत हुई है, मतलब डीवी में अभी आपका डीवी नहीं हुआ है और कुछ जानकारी चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं, हम आपको उसका भी वीडियो प्रोवाइड करवा देंगे। Thank you, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।